समगर देशवासी हर्स से भर गए लंबे वियोग से लंबे वियोग से जो आपत्य आई थी उसका अंत हो गया उस कालखंड में तो वो वियोग केवल 14 वर्षों का था तब भी इतना सही था इस यूग में तो अयोध्याव और देश वास्यों ने सेंकडो वर्षों का वियोग सहा है हमारी कई कई पीडियों ने वियोग सहा है भारत के तो संविधान में उसकी पहली प्रती में भगवान राम बिराजमान है संविधान के अस्तित्व में आने के बाद भी दसकों तक प्रभु सिर राम के अस्तित्व को लेकर कानूनी लड़ाई चली मैं आभायर व्यक्त करूंगा भारत की न्याय पालिका का जिसने न्याय की लाज रख ली न्याय के परियाय प्रभुराम का मंदिर भी न्याय बद्ध तरीके से ही बना साथियों आज गाओं गाओं में एक सार्थ किर्टन संकिर्टन हो रहे हैं आज मंदिरों में उत्सव हो रहे हैं स्वच्छता अभ्यान चलाए जा रहे हैं पुरा देश आज दिपावली मना रहा है आज शाम घर घर राम जोती प्रज्वलित करने की तैयारी है कल मैं स्रीराम के आशिरवाद से दनोश कोड़ी में राम सेतु के आरंब बिंदू अरिचल मुनाई पर था जिस गड़ी प्रभु राम समुद्रपार करने निकले थे वो एक पल था जिसने काल चक्र को बदला था उस भाव मैं पल को मैसूस करने का मेरा ये विनम मप्रयास था वहाँ पर मैंने पुष्ट बंदना की वहाँ मेरे भीतर एक विश्वास जगा की जैसे उस समय काल चक्र बदला था उसी तरह अब काल चक्र फिर बदलेगा और सुब दिशा में बढ़ेगा अपने ग्यारा दिन के व्रत अनुष्ठान के दौरां मैंने उन स्थानों का चरन प्रस करने का प्रयास किया जहां प्रभु राम के चरन पड़े थे चाहे वो नासिक का पंच्वटी दाम हो करला का पवितर त्रिपायर मंदीर हो आंदर प्रदेश में लेपाक्षी हो श्री रंगम में रंगनात स्वामी मंदीर हो रामेश्वरम में श्री रामनात स्वामी मंदीर हो या फिर धनुष्कोडी मेरा सवभाग है कि इसी पुनित पवित्र भाव के साथ मुझे सांगर से सर्यू तक की यात्रा का आउसर मिला सांगर से सर्यू तक हर जगर राम नाम का वही उत्सवभाव छाया हुआ है प्रभु राम तो भारत की आत्मा के कण कण से जुड़े हुए है राम भारत वासियों के अंतर मन में विराजे हुए है हम भारत में कहीं भी किसी की अंतर आत्मा को छुएंगे तो इस एकत्व की अनुभूती होगी और यही भाव सब जगह मिलेगा इससे उत्कुस्ट इससे अधीक देश को समायोजीत करने वाला सुत्र और क्या हो सकता है मेरे प्यारे देश वासियों मुझे देश के कोने कोने में अलग अलग भाशों में रामायन सुनने का अउसर मिला है लेकिन विशेस कर पिछले ग्यारा दिनों में रामायन अलग अलग भाशा में अलग राज्यों से मुझे विशेस रुप से सुनने का मोका मिला राम को परिभाशित करते हुए रुष्यों ने कहा है रमंत यश्मिन हिती रामह अर्थात जिसमें रम जाए वही राम है राम लोक की इस्मृतियों में परवसे लेकर परंपराओं में सर्वत्र समाय हुए हर्यूग में लोगों ने राम को जीया है हर्यूग में लोगों ने अपने अपने शब्दों में अपनी अपनी तरह से राम को अभिव्यक्त किया है और ये राम रस जीवन प्रवा की तरह निरंतर बहता रहता है प्राचिन काल से भारत के हर कोने के लोग राम रस का आचमन करते रहे हैं राम कथा असिम है और राम आयन भी अनिंत है राम के आदर्श राम के मुल्य राम की सिक्षाएं सब जगह एक समान है प्रिये देश वाचियों आज इस आइतिहाजिक समय में देश उन व्यक्तित्वों को भी याद कर रहा है जिनके कारिया और समर्पन की वज़े से आज हम ये शुब दिन देख रहे हैं राम के इस काम में कितने ही लोगों ने त्याग और तपस्या की पराकास्था करके दिखाई हैं उन अंगिनत राम भक्तों के उन अंगिनत कार सेवकों के और उन अंगिनत संत महत्माओं के हम सब रनी हैं साथियों आज का ये अवसर उत्सवता का ख्षण तो है लेकिन इसके साथ ही ये ख्षण भारतिय समाज की परिपक्वता के बोध का भी ख्षण है हमारे लिए ये अवसर सिर्फ विजय का नहीं बिनए का भी है दुनिया का इतिहास साक्षी है कि कई राष्ट अपने ही इतिहास में उलज जाते हैं ऐसे देशों ने जब भी अपने इतिहास की उलजीवी गांटों को खोलने का प्रयास किया उन्हें सफलता पाने में बहुत कठिनाई आई बलकि कई बार तो पहले से जादा मुश्किल परिस्तित्या बन गई लेकिन हमारे देश ने इतिहास की इस गांट को जिस गंबीरता और भावगता के साथ खोला है वो ये बताती है कि हमारा भविश हमारे अतीच से बहुत सुन्दर होने जा रहा है वो भी एक समय था जब कुछ लोग कहते थे कि राम मंदिर बना तो आग लग जाएगी ऐसे लोग भारत के सामाजिक भाव की पवित्रता को नहीं जान पाए राम लला के इस बंदिर का निर्मां भारतिय समाज के शांती धैरिय आपसी सद्भाव और समन्वय का भी प्रतीक है हम देख रहे हैं ये निर्मां किसी आग को नहीं बलकि उर्जा को जन्म दे रहा है राम मंदीर समाज के हर वर्क को एक उजवल भविश के पत पर बढ़ने की प्रेणा लेकर आया है मैं आज उन लोगों से आहवान करूंगा आईए आप मैसूस कीजिए अपनी सोच पर पुनर्विचार कीजिए राम आग नहीं है राम उर्जा है राम विबाद नहीं राम संहाधान है् राम शिर्व हमारे नहीं हैं राम तो सबके हैं राम बर्तमान नहीं शिर्प बरतमानी नहीं राम अनंत काल है साध्यों आज जिस तरह राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा के इस आयोजन चे पूरा विश्व जुड़ा हुआ है उसमें राम की सर्व व्यापकता के दर्शन हो रहे हैं जैसा उत्सव भारत में हैं वैसा ही अनेक देशों में है आज अयोज्ध्या का यह उत्सव रामायन की उन वैश्विक परंपराओं का भी उत्सव बना है राम लला की यह प्रतिष्ठा वसुदहेव कुटम कम के विचार की भी प्रतिष्ठा है साथियों आज आयोध्या में केवल श्री राम के विगरा रूप की प्रान प्रतिष्था नहीं हुली एं है यह श्री राम के रूप में साक्षा भारतिय संस्कृति के प्रति अट्टूट Removal कीभी प्रान प्रतिष्था है ये साक्षात मानिवे मुल्यों और सर्वोच्च आदर्शों की भी प्राण प्रतिष्ठा है इन मुल्यों की इन आदर्शों की आवशक्ता आज संपूर्ण विश्व को है सर्वे भवन्तु सुखेदा ये संकल्प हम सद्यों से दोहराते आए है अज उसी संकल्प को राम मंदीर के रूप में साक्षात आकार मेरा है ये मंदीर मात्र एक देव मंदीर नहीं है कि ये भारत की द्रश्टी का भारत के दर्सन का है भारत के दिग्दर शन का मंदीर है ये राम के रूप में राष्ट्वेटना का मंदीर है राम भारत की आस्ता है राम भारत का आधार है राम भारत का विचार है राम भारत का विधान है राम भारत की चेतना है राम भारत का चिंतन है राम भारत की प्रतिष्टा है राम भारत का प्रताब है राम प्रभा है, राम प्रभाव है, राम नेती भी है, राम नीती भी है, राम नित्यता भी है, राम निरंतरता भी है, राम विवु है, विशद है, राम व्यापक है, विश्व है, विश्वात्मा है और इसलिए जब राम की प्रतिष्ठा होती है तो उसका प्रभाव वर्षों या सताद्यों तक ही नहीं होता है उसका प्रभाव हजारों वर्षों के लिए होता है महर चींब आलमिकी नहीं कहा है राज्यम दस सहस्त्रानी प्रप्यव वर्षानी रागव सुर्था राम दस हजार वर्षों के लिए राज्य पर प्रतिष्ठित हुए यानि हजारों वर्षों के लिए राम राज्य स्थापित हुआ कि जब त्रेता में राम आये थे तब हजारों वर्षों के लिए राम राज्य की स्थापना हुई थे हजारों वर्षों तक राम विश्व पत्व प्रदर्शन करते रहे थे और इसलिए मेरे प्यारे देश्वासियों आजयो द्याभूमी हम सभी से प्रतेग राम भक्त से प्रतेग भार्तिय से कुछ सवाल कर रही है स्री राम का भव मंदिर तो बन गया अब आगे क्या सद्यों का इंतजार तो खत्म हो गया अब आगे क्या आज के इस आउसर पर जो दैव जो दैव यह आत्माएं हमें आशिर्वाद देने के लिए उपस्तित हुई हैं हमें देख रही हैं उन्हें क्या हम ऐसे ही विदा करेंगे नहीं कदापी नहीं आज मैं पूरे पवित्र मन से महसूस कर रहा हूं कि काल चक्र बदल रहा है यह सुकत संयोग है कि हमारी पीडी को एक काल जैपत के सिल्पकार के रुप में चुना गया है हजार वर्स बात की पीडी राष्ट निर्मान के हमारे आज की कारियों को याद करेगी इसलिए मैं कहता हूँ यही समय है सही समय है हमें आज से इस पवित्र समय से अगले एक हजार साल के भारत की नीव रखनी है मंदिर निर्मान चे आगे बढ़कर अब हमें सभी देशवासी यही इस पल से समर्थ सक्षम भव्य दिव्य भारत के निर्मान की सोगंद लेते हैं राम के विचार मानस के साथ ही जन मानस में भी हो यही राष्टन निर्मान की सीड़ी है साथियों आज के यूग की मांग है कि हमें अपने अंतर करण को विस्तार देना होगा हमारी चेतना का विस्तार देव से देश तक राम से राष्ट तक होना चाहिए हनुमान जी की भक्ती हनुमान जी की सेवा हनुमान जी का समर्पन यह ऐसे गुण हैं जीने हमें बहार नहीं खोजना पड़ता प्रतेग भारतिय में भक्ती सेवा और समर्पन के भाव समर्थ सक्षम भव्य दिव्य भारत का अधार बनेंगे और यही तो है देव से देश और राम से राष्ट की चेतना का विस्तार दूर सुदूर जंगल में कुटिया में जीवन गुजारने वाली मेरी आदिवासी मां शबरी शबरी का ध्यान आते ही अप्रतेम विश्वाज जागरुद होता है मां शबरी तो कब से कहती थी राम आएंगे प्रतेग भारतिय में जन्मा यही विश्वास समर्थ सक्षम भग्व्य भारत का अधार मनेगा और यही तो है देश देव से देश और राम से राष्ट की चेतना का विस्तार हम सब जानते हैं कि निशाद राज की मित्रता सभी बंदनों से परे हैं निशाद राज का राम के प्रति सम्मोहन प्रभु राम का निशाद राज के लिए अपनापन कितना मौलिक है सब अपने हैं सभी समान है प्रतेग भारत्य में अपनत्व की बंदुत्व की ये भावना समर्थ सक्षम भग्य दिव्य भारत का आधार बनेगी और यहीं तो है देव से देश और राम से राश की चेतना का विस्तार साथियों आध देश में निराशा के लिए रत्ती भर भी स्थान नहीं है मैं तो बहुत सामान्य हूं मैं तो बहुत छोटा हूं अगर कोई ये सोचता है तो उसे गिलहरी के योगदान को याद करना चाहिए गिलहरी का स्मरणी हमें हमारी हिचक को दूर करेगा हमें सिखाएगा कि छोटे बड़े हर प्रयास की अपनी ताकत होती है अपना योगदान होता है और सब के प्रयास की यही बावना समर्थ सक्षम भव्य दिव्य भारत का आधार बनेगी और यही तो देव से देश और राम से राष्ट का राष्ट की चेतना का विस्तार साथ क्यों लंका पती रामन प्रकांड ग्यानी थे अपार शक्ति के ध्यनी थे लेकिन जटायू जटायू जी की मुल्य से निश्ठा देखिए विए महाबली रावन से भीड़ गए उन्हें भी पता था कि वो रावन को प्रास नहीं कर पाएंगे लेकिन फिर भी उन्होंने रावन को चनोती दी कर्तव्य की यही प्राकास्ता समर्थ सक्षम भव्य दिव्य भारत का अधार है और यही तो है दे से देश और राम से राष्ट की चेतना का विस्तार आए हम संकरपले कि राष्ट निर्मान के लिए हम अपने जीवन का पल पल लगा देंगे राम काज से राष्ट काज समय का पल पल शरीर का कण कण राम समर्पन को राष्ट समर्पन के देश से जोड देंगे मेरे देश वास्यों प्रभु सी राम की हमारी पूजा विशेश होनी चाहिए ये पूजा स्वा से उपर उठकर के समस्ति के लिए होनी चाहिए ये पूजा अहम से उड़कर वयम के लिए होनी चाहिए प्रभु को जो भोग चड़ेगा वो विक्सित भारत के लिए हमारे परीश्रम की पराकाश्टा का प्रसाद भी होगा हमें नित्य पराकम पुर्शार समर्पन का प्रसाद प्रभु राम को चड़ाना होगा इनसे नित्य प्रभु राम की पूजा करनी होगी तब हम भारत को वयवशाली और विक्सित बना पाएंगे मेरे प्यारे देश वास्टियों ये भारत के विकास का अमर्त काल है आज भारत युवा शक्ति की पूजी से बरा हुआ है उर्जा से बरा हुआ है ऐसी सगारत्मक परिस्तितियां फिर न जाने कितने समय बाद बनेगी हमें अब चूकना नहीं है हमें अब बैठना नहीं है मैं अपने देश के युवाओं से कहूंगा आपके सामने हजारों वर्ष की परंपरा की प्रिनना है आप भारत की उस पीडी का प्रतिनी दित्व करते हैं जो चान पर तिरंगा लहरा रही है वो पंद्रा लाग किलो मिटर की आत्रा करके सूर्य के पांच जाकर मिशन आजित्य को सफल बना रही है जो आस्मान में तेजस और सागर में विक्रान का पर्चम लहरा रही है अपनी विरासत पर गर्व करते हुए आपको भारत का नव प्रभात लिखना है पनंपरा की पवित्रता और आधुनिक्ता की अनंतता दोनों ही पत पर चलते हुए भारत सम्रुद्धी के लक्स तक पहुँचेगा मेरे साध्यों आने वाला समाए अब सफलता का है आने वाला समाए अब सिद्धी का है ये भव्य राम मंदिर साथ्ची बनेगा भारत के उतकर्ष का भारत के उदय का ये भव्य राम मंदिर साथ्ची बनेगा भव्य भारत के अब्युदय का विक्सित भारत का ये मंदिर सिखाता है कि अगर लक्ष सत्य प्रमानित हो, अगर लक्ष सामुहिक्ता और संगर्दिक सक्ती से जन्वा हो, तब उस लक्ष को प्राप्त करना और संभव नहीं है। ये भारत का समय है और भारत अब आगे बढ़ने वाला है। सताब्दियों की प्रतिक्षा के बाद हम यहां पहुँचे हैं। हम सबने इस युक का, इस कानखन का इत्लिजार किया है। अब हम रुकेंगे नहीं, हम विकास की उचाई पर जाकर ही रहेंगे। इसी भाव के साथ, राम लला के चरणों में प्रणाम करते हुए, आप सभी को बहुत बहुत सुपकामरा है। सभी संतों के चरणों में मेरे प्रणाम। कि शियावर राम चंद्र की है। कि शियावर राम चंद्र की मैं आप से निविदन करूंगा अभी थोड़ा आशन ग्रेहन करिए। माननीए प्रधानमंत्री जी यहां से कुबेर टिला की और प्रस्थान करेंगे. माननीए प्रधानमंत्री जी के यहां से प्रस्थान के परश्चाद हमारे मेहंत निर्ट गोपाल दास जी के शिष्ष्यक्रणों से निवेदन करूंगा मंच पर आकर उनको नीचे की और ले जाए जानकी दास जी अब मंच पर आजिए माननी बोहन राव जी भाईया जी कहीं मिलेगे हाननी ये प्रषानवन्तूर की सादू संतों के निकट्टियों जा रहे हैं कि अधार मंत्र जी बहुत निकट पहुच गए हैं संत महापुरुशों के लिए देव से देश और राम से राश्ट का निर्मार यानि कि राश्टिये चेतना में जो राम विराजे हैं वो राश्टिये जन्मानस में राम के गुडों का अवतार हो मानस में जो राम हैं उनके गुडों का भारत के जन्मानस में अंगिकार हो निश्चित तोर से राश्ट निर्मार के एक हजार वर्षों का जो स्वप्न प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी ने दिखाया है वो निश्चित तोर से पुरी दुनिया के सामने भारत भारतियता को नए रूप में व्याख्याइद करता है सनातन संस्कृति को नए स्वरूप में व्याख्याइद करता है हमारी ही संस्कृती कहती है संग अच्छध्वम संवद्ध्वम संवो मनांसी जानताम हमारी ही संस्कृती कहती है सहनाववतु सहनवभुनक्तु हमारी ही संस्कृती कहती है कि हम विश्व बंधुत्व के लिए अपना सर्वस्व नियोच्छावर करें राष्ट निर्मार में अपना सर्वस्व अंशुदान करें विश्व की समरस्ता विश्व की कल्यान और शांतिकी स्थापना का संदेश एक बार फिर से गुझायमान होता हुआ कुछ तो है कुछ तो खास है इस राष्ट में जो परब्रम्ह परमात्मा को अपनी गोद में आकरशित कर लेता है कुछ तो खास है इस अयोध्याधाम में जो निरगुण निराकार परब्रम्ह को सगुण साकार बना देता है कुछ तो खास है इस राष्ट की धूल में इस राष्ट के अन्न में जो मा कौशिल्ला के गर्भ में उस राम को उत्पन्न कर देता है पुत्र के रूप में और उनकी गोद में पुत्र के रूप में परब्रम को खिलने पर विवश कर देता है कुछ तो खास है इस राष्ट में जो भक्तों की भावना क्या नुरूप, अनन्त अनन्त रूप में भगवान अपने भक्तों को दर्शन देते हैं, राम सब के हैं, राम सर्वत्र हैं, और इसलिए आज एक ऐसे ही अध्भुत अलोकिक स्वरूप में, बाल रूप में पांच अब अपने भक्तों को नए नवीन नूतन दर्शन के लिए पधार चुके हैं, स्वागत कीजिए भगवान शीराम का इस नए अवतार में, आज के इस अलोकिक दिव्य, द्वादशी के तिथि में, जब कूर्म अवतार का दिन, आज भगवान शीराम ने एक बार फिर से अ इंद्रमोदी, यहाँ पर पहुचे हुए संत समाज का, आम जन का, जनता जनार्दन का, विशिष्ट अतितियों का, आज अयुद्याधाम में भगवान शीराम के मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा कारिक्रम इस माइने में भी विलक्षन है, क्योंकि समूची भारत की सारी परंपरा, सभी धर्म, संप्रदाय, मत, पंथ, सब का यहाँ पर संविलन हुआ है, एक यहाँ पर ऐसा समागम हुआ है, जो सनातन संस्कृती के शास्वत तरूप को स्थापित करता है, यहाँ पर शैव, वैशलो, शाक्त, पत्य, गडपत्य, सिख, बौध, जैन, दशानन, दशाद, संकर, रामानुन, रामानुजाचार संप्रदाय, निंबारका संप्रदाय, विश्रुनामी संप्रदाय, रामसनेही संप्रदाय, पंथों में घीसा पंथ, गरीब दासी, गौडिया, कभीर पंथी, वालमीक पंथी, धार्मिक संगठनों में अनेकानेक, विश्व कल्यान में लगे हुए भारत निर्मान में लगे हुए संगठनों के प्रत्निधी महिमा समाज अकाली निरंकारी नामधारी राधास्वामी वरकरी वीरशयों हर कोई भारत की सबस्त मत पंतराय की जो अलग-अलग धाराएं हैं वो आज उनका यहां पर समागम हुआ है आज उ